हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का बेबी कैप। इसे बनाने के लिए मैंने तीन कलर की वूल ली है, आप इसको बची वूल से भी बना सकते हैं। और देखिए ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसमें मैंने टेन नंबर सिलाई ली है। तो चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए, सबसे पहले मैं येलो कलर से फंदे डालूंगी। देखिए इस तरीके से फंदे बिल्कुल सिंपल डालने हैं। और देखिए ये ऊपर से स्टार्ट होगा, सिर की तरफ से। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये देखिए सात फंदे से स्टार्ट कर रहे हैं। ये सात कली वाला कैप बन के कंप्लीट होगा। तो देखिए यहाँ से हम ऐसे इस फंदे को सीधा बुन लेंगे और बूल को अपने तरफ करेंगे। यहाँ पे हम जाली डालेंगे, हर एक फंदे पे जाली डालनी है इस तरह से। देखिए वापस बूल को अपने तरफ करेंगे, ये देखिए ऐसे वापस बूल को अपने तरफ किया, ऐसे। ये देखिए इस तरह से हम बना के सभी फंदों पे हमने ये जाली डाल ली है। उल्टी रो पूरा हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे। जाली वाला फंदा देखिए इस तरह से बुनना है। ऐसे ये देखिए फर्स्ट रो बन के कंप्लीट हो गई। अब देखिए यहाँ से हम दो फंदे बुनेंगे ऐसे, ये देखिए एक और दो। अब देखिए इस वाले फंदे पे जाली डालेंगे ऐसे। अब देखिए एक मैंने बुन लिया, एक जाली वाला हम इधर को ऐड करते जाएंगे। वापस इस वाले फंदे पे जाली डालेंगे, ये देखिए एक फंदा और बुन लेंगे तो दो फंदे हो गए हमारे पास। अब इस पे जाली डालेंगे, यहाँ से देखिए ऐसे बुन लेंगे। अब वापस वूल को अपने तरफ करेंगे और जाली डालेंगे। ये देखिए एक फंदा बुनेंगे तो यहाँ पे दो हो जाते हैं, उसके बाद जाली। ये देखिए अब एक बुन लेंगे लास्ट में ऐसे, एक के बाद ऐसे जाली। तो इस तरह से जालियां डालते हुए हमें जाना है। यहाँ पे उल्टी रो में कुछ नहीं करना, सिर्फ इसको उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर देना है।
ऐसे। ये देखिए इस तरह से इसमें फंदे बढ़ते हुए जाएंगे। अब देखिए हम इस फंदे को उतार लेंगे। अब यहाँ पे तीन फंदे हम बुनेंगे, एक उतार लिया, एक बुन लिया, और देखिए जाली वाला फंदा जो है इधर को हमने ऐड कर लिया, ये देख सकते हैं आप इस तरह से। अब वूल को हम इधर करेंगे, यहाँ से इस वाले फंदे पे हम जाली डालेंगे, ये देखिए। उसके बाद देखिए ये दो और तीन, तीन फंदे मैंने बुन लिए। फिर से हम आगे करेंगे वूल, यहाँ पे जाली डालेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे बुनने के बाद वूल अपने तरफ, यहाँ पे ऐसे जाली डालेंगे, दो तीन, वापस इस तरह से ऐसे, दो तीन, वूल अपने तरफ, यहाँ से ऐसे जाली डालते हुए तीन फंदे बुनेंगे। उसके बाद देखिए वूल अपने तरफ, फिर से लास्ट वाले फंदे पे जाली, ये देखिए। तो इस तरह से यहाँ पे ये कली बन के कंप्लीट होंगी। उल्टी रो हम बना लेते हैं, फिर आगे का आपको दिखाएं। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः कली बन जाएंगे। तो अब देखिए हम ये फंदा उतारेंगे, दो तीन चार, इस रो में हमने चार फंदे बुने। देखिए इस तरह से ये जालियां पड़ती जाएंगी। वूल अपने तरफ करके जाली डाल ली, दो तीन चार, वापस वूल अपने तरफ, यहाँ पे जाली डालेंगे, एक दो तीन चार, वूल अपने तरफ ऐसे। ये देखिए चार फंदे बुन लिए। उसके बाद वूल अपने तरफ जाली डालते हुए इसको हम आगे कंप्लीट करते जाएंगे। ये देखिए वूल अपने तरफ, यहाँ पे ऐसे, दो तीन चार, और देखिए लास्ट में हम वूल अपने तरफ करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे। ये देखिए उल्टी रो पूरा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए ये उल्टी रो मैंने कंप्लीट कर ली और देखिए यहाँ पे ये देखिए एक दो तीन चार, ये चार जाली बनके कंप्लीट हो गई। इसी तरीके से हम इसको आगे बना के दिखाते हैं, उसके बाद हम काउंट करके बताएंगे आपको कितनी जाली मैंने बनाई है।
ये देखिए यहाँ पे मैंने इसकी लंबाई पूरी कर ली और 10 जाली मैंने टोटल बना ली है। ये देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस, और यहाँ पे मेरे पास एक कली के ग्यारह फंदे हैं। तो ये छह कली है मेरे पास, तो यहाँ पे मेरे पास छाछठ फंदे हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छाछठ फंदे हैं। आप बड़े बेबी का बना रहे हैं तो आप फंदे ज़्यादा कर लीजिए, इन जालियों को बढ़ा लीजिए। और अगर आप बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी का बना रहे हैं तो आप ये जाली कम रखिए। तो अब हम यहाँ से देखिए डिजाइन डालेंगे चोटी वाली। तो ये डिजाइन थोड़ा अलग है। तो देखिए तीन कलर से मैं डालूंगी। तो देखिए एक फंदा मैंने उल्टा बुन लिया ऐसे। अब देखिए हम यहाँ से ऐसे फ्रोजी कलर इस साइड कर देंगे, पीछे के साइड, ताकि हम उल्टे तरफ नोट लगा सकें। ये देखिए ऐसे ये हो गया। अब हम यहाँ से एक फंदा रेड कलर से बनाएंगे, इसको भी हम ऐसे पीछे की तरफ ही कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने तीनों फंदे बुन लिए। अब देखिए ये वाले दोनों फंदे नीचे रहेंगे, यहाँ से हम फिर से इससे येलो कलर से बुनेंगे। अब जैसे जो कलर लगाए हैं मैंने वैसे ही बनाऊंगी। ये देखिए अब ये दोनों नीचे रह गए, फ्रोजी से बनाएंगे। अब इसको हमने छोड़ दिया इस तरह से, और यहाँ पे हम रेड से एक फंदा बुनेंगे। ये देखिए इसका आपको ध्यान रखना है। अब देखिए इसको रेड को छोड़ दिया, फिर से येलो स्टार्ट होता है। ये देखिए अब हमने येलो को छोड़ा तो फिर ये फ्रोजी, और फ्रोजी के बाद रेड। आप देखिए इसको हम नीचे छोड़ देंगे, येलो, और येलो के बाद फ्रोजी, फ्रोजी के बाद रेड। ये देखिए इस तरह से इसको हम रिपीट करते हुए जाएंगे। यहाँ पे हम चोटी की डिजाइन डालेंगे। ये बिल्कुल अलग तरीके की है और देखने में काफी प्यारी लगती है। तो ये रो हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने पूरी रो ये कंप्लीट कर ली। लास्ट में मेरे पास एक फंदा येलो आ रहा है, ये देखिए ऐसे। तो ये देखिए सीधे तरफ से ये मैंने उल्टी रो बना के कंप्लीट की। अब उल्टे तरफ जाएंगे तो उल्टे तरफ से हम ये रो सीधी बुनेंगे। तो देखिए जो येलो है उसको हम येलो से ही बुनेंगे। अब रेड है तो देखिए ये दोनों नीचे के साइड ऐसे रहेंगे ऐसे, और इसको हम ऐसे कर लेंगे। अब रेड वाला हम यहीं छोड़ देंगे ऐसे, और फ्रोजी वाला ऊपर लेंगे इस तरह से। ये देखिए इसको टाइट नहीं बुनना है, लूजी बनाना है थोड़ा सा, ऐसे देख के बुनना है आपको।
जो फंदा बुन रहे हैं वो ऊपर होना चाहिए ऐसे। ये देखिए, अब इसको हम यहीं छोड़ देंगे और रेड लेंगे। ये देखिए, इस तरह से बनाना है। रेड को छोड़ दिया, फ्रोजी ये दोनों नीचे रह गए। अब देखिए इसको, इसको हम ऐसे ऊपर से लेंगे और देखिए अब यहाँ पे ये फ्रोजी और येलो नीचे रह जाएगा, इसको हम ऐसे बनाएंगे। ये देखिए, इसको यहीं छोड़ देंगे इस तरह से। ये देखिए, तो इस तरह से देखिए ये कलरफुल चोटी यहाँ पे बन के कंप्लीट हो जाएगी। तो ऐसे ही हम ये रो इधर से बना के कंप्लीट करके दिखाते हैं। ये देखिए, इधर से मैंने ये रो कंप्लीट कर ली और देखिए कितनी प्यारी लग रही है इस तरह से ये चोटी वाली डिजाइन। तो अब यहाँ से हम जो बेस कलर है उससे येलो कलर से पूरी रो सीधा बुन देंगे ऐसे। ये देखिए, सारे फंदे हम येलो कलर से सीधे बुन देंगे। और देखिए जो मैंने ये बूल छोड़ी थी इनमें हमने नोट लगा ली है, इसको हम थोड़ा सा इधर दबा देंगे अंदर के साइड। उसके बाद एक्स्ट्रा वूल जो है उसको हम कट कर देंगे ऐसे। तो हम ये रो सीधा बुन लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे तीन रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली है। अगर आप बड़े बेबी का बना रहे हैं तो आप यहाँ पे पांच रो भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सीधी रो ये डिजाइन डालने के बाद बुनी, उसके बाद उल्टी रो पूरा उल्टी बुनी, फिर से मैंने सीधी रो सीधी बुन दी। अब देखिए हम यहाँ पे डिजाइन स्टार्ट करेंगे। तो स्प्रिंग वाली डिजाइन डालूंगी मैं। एक फंदा देखिए ये उतार लिया और एक सीधा बना दिया। ये किनारे के फंदे हैं तो दो मैंने यहाँ पे ऐसे रख लिए। अब देखिए मैं यहाँ पे एक रिंग बनाऊंगी। तो देखिए ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। ये देखिए सोलह बार मैंने इसको ऐसे लपेट लिया। देखिए सोलहवें बार में हम ऐसे इस पे से निकाल लेंगे। आपकी वूल अगर पतली है तो आप ज़्यादा टाइम कर सकते हैं और, और मोटी है तो कम टाइम कर सकते हैं। तो देखिए ये बना लिया मैंने ऐसे, इसको हम खोल देंगे ऐसे और देखिए इसको हम खींच देंगे। ये खींच दिया। उसके बाद देखिए एक बार और हम इसे ऐसे खोलेंगे और फिर से खींच देंगे। ये देखिए, तो ये, ये देखिए ऐसे ये एक रिंग सा बन जाएगा और हम इस फंदे से इसे ऐसे सीधा बुन के अटैच कर देंगे। ये देखिए अब हम इसको भी काउंट करेंगे। देखिए ये वाला फंदा, एक दो तीन, तीन फंदे मैंने फिर से बुन लिए। और देखिए अब मैं फिर से बनाऊंगी, तो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह बार में मैं इसको ऐसे यहाँ से कर लूँगी। ये देखिए ये कर लिया। इस इन फंदों को हम ऐसे निकाल देंगे और देखिए ऐसे इसको खोल देंगे। ये देखिए खींच दिया तो ऐसे स्प्रिंग बन गया। उसके बाद देखिए एक बार हम और खींचेंगे, ये देखिए इस तरह से। अब हम अगले फंदे के साथ इसको अटैच कर देंगे। ये देखिए ये हो गया। उसके बाद देखिए एक फंदा ये बुन लिया मैंने, दो तीन और देखिए चौथे फंदे पे फिर से मैं बनाऊंगी। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलहवें बार में देखिए इसको हम ऐसे ले लेते हैं और इसको हम यहाँ से ऐसे बनाएंगे। ये बना लिया, इस फंदे को ऐसे कर दिया, इसको खोल देंगे और इसको हम खींच देंगे ऐसे। देखिए ये खींच दिया। उसके बाद एक बार हम और ऐसे खींचेंगे और उसके बाद फिर से ये खींच दिया। तो देखिए ये बन गया। अब हम अगले फंदे के साथ ऐसे इसको अटैच कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे दो फंदे और बुनेंगे। इस तरह से देखिए हर हम ये चौथे फंदे पे ये डिजाइन डालते जाएंगे। तो देखिए ऐसे ये रिंग बनके कंप्लीट होते जाएंगे। तो हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए रिंग बनाते हुए मैंने ये रो पूरी कर ली है। अब देखिए यहाँ से जो रिंग अटैच की है मैंने उस फंदे को हम सीधा बुनेंगे ऐसे, और एक इधर का भी फंदा, क्योंकि लास्ट में हमारे पास कोई फंदा नहीं है, तो ये दोनों फंदे हम सीधे बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए ये हो गए। आप बूल को अपने तरफ कर लेंगे। यहाँ पे दो फंदे उल्टे, बूल को पीछे करेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे ऐसे। इसको भी जिस पे मैंने रिंग बनाई है बूल को अपने तरफ करेंगे। यहाँ पे एक और दो, दो उल्टे, बूल को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, वापस एक फंदा सीधा, जो रिंग वाले हैं बूल को अपने तरफ करेंगे। यहाँ पे दो फंदे उल्टे बुनेंगे हम।
ऐसे एक और दो, ये देखिए दो फंदे बना लिए। वूल को पीछे करेंगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे और एक इधर का जो फंदा है उसको हम सीधा बुन लेंगे। देखिए ऐसे वूल को अपने तरफ करेंगे और यहाँ पे दो फंदे उल्टे, वूल को पीछे करेंगे और दो फंदे ये सीधे, जिस पे हमने ये रिंग अटैच की हुई है। देखिए इस तरह से। तो ये रो हम ऐसे ही बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने लास्ट तक इसको बना लिया। अब देखिए ये यहाँ पे उल्टी रो हम पूरा उल्टा बनाएंगे ऐसे इस तरह से। तो इसको हम उल्टा पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए उल्टी रो मैंने पूरा उल्टा बना ली। अब इधर से सीधी रो जो है उसको हम सीधा बना लेंगे ऐसे। तो हम ये कंप्लीट करते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। आप देखिए ये रो कंप्लीट हो गई। अब मैं यहाँ से उल्टी रो पूरा उल्टा बनाऊंगी ऐसे। और देखिए जिस तरह से मैंने यहाँ पे कलरफुल बनाया है ये छोटी वाली डिजाइन, इसी तरीके से मैं कलरफुल आपको बताऊंगी। तो ये वाला धागा जो है इसको मैं इसी में ऐसे रखते हुए ले जाऊंगी इधर को, क्योंकि जो धागा चेंज होगा वो सीधी रो पे होगा, उल्टी रो पे मुझे रिंग डालने होते हैं। तो इस तरह से मैं इन धागों को ऐसे रखते हुए इधर को ले जाऊंगी। देखिए तो ये रो हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इधर से येलो रो मैंने कंप्लीट कर ली उल्टी। अब देखिए धागे हमारे इधर आ गए हैं। तो यहाँ पे अब हम येलो के बाद फ्रोजी पूरी रो सीधा बुन देंगे और उल्टी रो में हम रिंग वाली डिजाइन डालेंगे इस तरह से। <clears throat> तो हम ये कंप्लीट कर ले। ये देखिए इस तरह से मैंने ये रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम फिर से इसमें रिंग बनाएंगे। तो एक फंदा मैंने उतारा, एक बुना, तरीका सेम है बनाने का। ये देखिए अब यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह। सोलहवें बार में हम इसको ऐसे कर लेते हैं और यहाँ से ऐसे बना लेते हैं। इसको हम खोल देंगे रिंग को और इसको खींच देंगे, एक बार और खोलेंगे, फिर से खींचेंगे इसको। ये देखिए, तो ये देखिए इस तरह से ये रिंग बन गई। अगले फंदे के साथ हम इसे ऐसे अटैच कर देंगे इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे एक दो, दो फंदे और बुने तो तीन फंदे हो गए यहाँ पे। इसको भी हम काउंट करेंगे। और देखिए अब हम फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह।
ये देखिए इस तरह से ये बना लिया। इनको हम खोल देंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको खींच दिया। अब अगले फंदे के साथ इसको हम ऐसे बुन देंगे और देखिए एक दो, इस तरह से देखिए ये डिजाइन मैं यहाँ पे पूरी रो बना के कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने ये तीन डिजाइन डाल के कंप्लीट कर ली हैं। और देखिए अब मैं इसमें बॉर्डर बनाऊंगी। अगर आपने बड़े बेबी का बनाया है तो आप अपने हिसाब से इसको नाप के बना सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ से मैं येलो कलर से इसमें बॉर्डर बनाऊंगी। देखिए ये रेड और फ्रोजी मैंने कट कर दिए हैं दोनों धागे। यहाँ से मैं इसको सीधा पूरा बुनूंगी। दोनों तरफ से अब सीधा सीधा बनाना है ऐसे। तो यहाँ पे मैं ये रो कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने ये रो कंप्लीट कर ली। यहाँ से हम पलट लेंगे। अब हम इधर से भी एक फंदा उतार के और सीधा बुनेंगे। दोनों तरफ से सीधा सीधा बुनते हुए यहाँ पे हम बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। तो इस तरह से जितना चौड़ा बॉर्डर आपको चाहिए वो आप बना लीजिए दोनों तरफ से सीधा बुनते हुए। तो मैं यहाँ पे बना के फिर आगे का दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे आठ रो का बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लिया। एक दो तीन चार। आप ये बॉर्डर अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए हम इन फंदों को क्लोज करेंगे। तो इन फंदों को देखिए दो का एक करते हुए इस तरह से बंद कर देंगे और इसको मीडियम बंद करेंगे। बहुत ज़्यादा खींच के भी बंद नहीं करना है और बहुत ज़्यादा लूज भी बंद नहीं करना है। ऐसे दो का एक करते जाएंगे पूरी रो में लास्ट तक। ये देखिए इस तरह से ये आ जाएगा यहाँ पे ऐसे। तो हम कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से सभी फंदे बंद कर दिए। अब देखिए हम इसको सिलेंगे। तो सिलने के लिए देखिए ऐसे मैंने जो सीधा था उसको अंदर कर दिया और देखिए यहाँ से हम इसे बंद करते हुए जाएंगे ऐसे। आप चाहें तो ये कलर चेंज करके भी सिल सकते हैं। जो जैसा कलर है, मैं एक कलर से ही सिल रही हूँ। इसको मिलाते हुए सिलते जाना है जो जैसा कलर है। ये देखिए, और देखिए चोटी को चोटी से मिला देंगे।
ये देखिए इस तरह से पूरा यहाँ तक ऐसे करके वैसे मिलाते हुए इसको सिलते जाएंगे। और देखिए एक ही फंदा लेना है क्योंकि यहाँ पे आगे जाली है, तो ऐसे एक ये वाला और एक ये वाला। इस तरह से देखिए ऐसे पकड़ लेंगे और लास्ट तक इसको हम ऐसे मिलाते हुए बंद करेंगे। अब देखिए ये छोटा सा होल रह गया है, इसमें आप चाहें तो पॉम पॉम लगा सकते हैं या फिर ऐसे भी बंद कर सकते हैं। मैं इसमें पॉम पॉम लगाऊंगी। तो देखिए इसको ऐसे सीधा कर लेंगे। देखिए इतना छोटा सा ही है ये, तो इसमें यहाँ पे पॉम पॉम सेट हो जाएगा। और देखिए कितना प्यारा ये बन के कंप्लीट हुआ है। देखिए इस तरह से आप चाहें तो यहाँ पे डोरी भी बना सकते हैं। चार पांच फंदे उठा के, इतनी चौड़ी दस फंदे ले लें उठा के, यहाँ से ही और लंबी सी डोरी बना ले तो बेबी के ये बंध जाएगी, तो खिसकेगी नहीं।